हेलो दोस्तों अपका स्वागत है फाइनली जैसे कि मैंने आपसे कल प्रॉमिस किया था आज आप सभी लोगों के लिए मैंने वान प्लस एट प्रो का अंबॉक्सिंग और साथ में एक गिववे यहाँ पर ले के आ गया हूँ जी हाँ मेरे पास सबसे हाईयर वेरियंट है 12GB RAM 256GB यह आपको वैसे दो वेरिंट में मिलता है बेस 8128 आपको 55,000 का मिलता है और यह जो हायर वाला है यह आपको 60,000 का मिलता है इसके अंबॉक्सिंग दूँगा टेक्न रूवे स्टाइल में सारी जानकरी दी दूँगा गिववब हमें पार्टिसिपेट करने के लिए डिस्क वैसे इविडिए यह वान प्रूस एट प्रो यह जोए जでも सेलके लिए इस विडिया रहा है अच्छी बात है दोस्तों कि अगर आप यहां पर गौर करते तो यह इंडिया में मैनेफेक्चर हुआ है जो मुझे देखिए काफी बढ़िया लगा है और सार विल्यू की बात करेंगे तो यह अक्सर शॉट फॉर महीं दियता है तो वन प्लस 8 के जो डिजाइन है वैसे तो वो एकदम से में गलॉसी बैक है चैमेरी की प्लीसमेंट में देखिए तो से में बस यहां पर चौता कैमरा आपको एडिशनली मिल जाता है वो सब कुछ तो से में दोस्तों लेकिन वेट और ठीकनेस भी आपको फोड़ा जादा मि इस बहुत दिए बढ़ाया तो थोड़ी बोग चीजे इस वजह से आपको थोड़ा अपधर्ण नें बाकी तो दोस्तों फिल त llama मिल रहा structured यहां पर दिखने प्छे देखने को मिल जाती फिसिक और की बात करें तो नीचे देखेंगे आपको सिम ट्रे मिलता है यहाँ पर सिफ दो सिम काड़ लगा सकते हैं माइक्रोश्टी काड़ का स्लोट नहीं है आपको माइक होल मिलता है एंटेने मेंट्स के आप देखेंगे आपको दो डिजाइन मिलती है उपर देखेंगे आपको सेकेंडरी माइकोल मिलता है यहाँ पर भी ऑन टन आप ड हमीर पर सपीकर मिलता है तो इसको रखेंगे Victorian कि बॉक्साइब बॉक्स मिलता है इसमेंड सारी चीज़like roller मिलता है सीम आप लगी और यह देखिए सार वेल्यू की इंफॉरमेशन और यह नेवर सेटल वगरा यह सब कुछ सेफटी इंफॉरमेशन इंविटेशन लेटर वही सेम चीसे जो आपको वन प्रस एक में मिलती है और उसके बाद इसका भी जो बैक कैसे दोस्तों यह देखिए वही सेमें वन प्रस एट जैसा नेवर सेटल यहाँ पर लिखा गया है और उसके बाद यह टाइप सी केबल वैसे इसको वॉप केबल बोलते हैं थाइप सी केबल नहीं बोलते है और उसके बाद चार्जर देखिंगे दोस्तों आपको वही सेम मिलता है 30 वाट वाला जो बैको वायर चार यह OnePlus 8 और यह OnePlus 8 Pro actually में आप differentiate नहीं कर पाएंगे बस screen size में थोड़ा फरक है और QHD, FHD और 90Hz, 120Hz यह आपको फरक वैसे मिल जाता है लेकिन फिर भी normally दूर से ऐसा देखेंगे तो पता नहीं चलेगा कौन सा OnePlus 8 और कौन सा OnePlus 8 Pro है यहाँ पर दोस्तों Android version की बात करें तुम जाते हैं settings में about में जाते हैं आप देखेंगे Android 10 है और Oxygen OS 10.5.9 मिलता है और वही Oxygen OS वाले कमाल की जो आपको features मिलते हैं वो सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाता है इसके अलावा कुछ और additional features की बात करें तो आपको UFS 3 के storage का support मिलता है जो OnePlus 8 में भी आपको मिल जाता था लेकिन यह यह चीज़ आपको यहाँ पर अच्छी मिलती है और Google Cam अगरे का support मिलता है तो यह भी अच्छी बात है और साथ में दोस्तों यह OnePlus का पहला ऐसा स्मार्टफोन है जिसमें आपको official IP ratings मिलती है IP68 जो की water और dust रिजिश्टर ने तो एक चीज़ आपको यहाँ पर यह बहुत ही क Gorilla Glass 5 की आपको यहाँ पर protection मिल जाती है और यह भी दोस्तों दोनों तरफ से आपको curved मिलती है तो यहाँ पर भी आपको काफी premium feel होगा और उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको MEMC वाला भी support मिल जाता है जो OnePlus 8 में नहीं था यह actually में दोस्तों अगर आपको ऐसा वीडिय refresh rate मिलता है तो यह एक बहुत ही कमाल की चाहिशी जो display का performance आपको मिलेगा वो आपको बहुत ही कमाल का देखने को मिलेगा तो QHD में भी दोस्तों आप 120 Hz का इस्तेमाल कर सकते है settings में जाके आप अपने एसाफ से जिस तरीकी से suit करता है वो आप यहाँ पर set कर सकते है वैसे HDR 10 प्रस का भी आपको यहाँ पर support मिल जाता है तो overall दोस्तों डिस्प्ले है वो complete feature package जो colors वगर आपको मिलते है जो brightness से जो performance आपको मिलेगी वो बहुत ही कमाल की है तो display के मामले में दोस्तों मुझे इस device से कोई भी complaint यहाँ पर नहीं है उसके लागा performance की बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको Qualcomm Snapdragon 865 वालब processor मिलता है ओविसली flagship processor है और इस तो ओविसली आपको 5G मिल जाता है तो performance आपको यहाँ पर काफी कमाल की मिलती है मुझे नहीं लगता यहाँ पर वैसे कुछ जादा बात करने की ज़रूर पड़ीगी और उसके बात दोस्तों आते सीधा यहा पी support मिलता है तो I think इस smartphone में सब कुछ आपको यहाँ पर OnePlus ने भरके देती है तो wireless charging की कमी उन्होंने दूर करती है लेकिन अलग से आपको wireless charger लेना पड़ेगा OnePlus का अब आते हैं दोस्तों यहाँ पर इसके camera पर तो पीछे का जो camera दोस्तों वह एकदम कमाल का है आपको quadrifacing camera मिल जाता है जो बहुत अच्छी बाते है आप 480 fps पर slow motion video shoot कर सकते है 720p में उसके अलावा दोस्तों AI वाले बहुत सारे आपको features मिलते है उसके बाद दोस्तों आपको 8 megapixel का telephoto मिलता है जहाँ पर आपको 3x hybrid और 30x आपको digital zoom मिलता है जो बहुत अच्छी बाते है और इसमें भी 5 megapixel का आपको वही color correction वाला sensor मिलता है लेकिन दोस्तों unfortunately जब मैंने test किया चेक किया camera में जाके तो वह वाला option था ही नहीं इसका मतलब शायद से जो Indian unit box में से बाहर जब मैंने निकाला phone को तो उन्होंने disabled कर दिया रहेगा मुझे ऐसे ही लगता है क्योंकि मुझे वह option दिखा में जो oneplus 8 में sony imx471 मिलता है full HD वीडियो शूट कर सकते पोर्टेट ब्यूटी वगरा काफी सारे वैसे आपको extra features तो मिल ही जाते वैसे दोस्तों बात करेंगे कुछ camera samples की आप देख सकते या oneplus का यह जो phone है इसको camera samples है कमाल के दोस्तों optimization बहुत ही जबरदस्ते sharpness देखें problem नहीं होने वाले है selfie दोस्तों almost say में मुझे oneplus 8 जैसा ही feel हुआ यहाँ पर मुझे कुछ खास नया लगा नहीं natural है काफी अच्छे sharpness है और आप देखेंगे booky भी आपको काफी बढ़िया मिल जाता है तो selfie यहाँ पर आपको वैसे काफी अच्छी मिल जाते वीडियो की बा आप शूट कर सकते हैं तो selfie में आपको जो quality है selfie की वीडियो की वो भी आपको यहाँ पर काफी कमाल की मिलती है रही बात दोस्तों night की तो आपको dedicated night mode मिलता है अच्छे कासे आप bright pictures night में निकाल सकते हैं हाला कि night में यहाँ पर आपको अच्छे colors मिल जाते है noise थोड़ी कम है तो जो quality picture की निकल कर आती है वो काफी कम है वैसे मैं detail camera review बनाऊगा दोस्तों आप उसके लिए जरू से stay tune करना तो finally दोस्तों अगर मैं अपने opinion की बात करता हूँ तो smartphone तो बहुत ही कमाल का है जो display है दोस्तों वो honestly कहता हूँ मुझे OnePlus 8 से भी यहाँ पर better लगा है क्योंकि य OnePlus 8 जी सी तो वहाँ पर कोई changes नहीं है camera दोस्तों बहुत ही कमाल का है आपको जो primary camera वो customized sensor Sony का फिर ultra wide भी 48 मिलता है और telephoto है उसमें भी आपको OIS मिलता है dual OIS है तो rear camera तो killer है बस यह color filter को वो लोग ना निकाल दो तो मेरे कहल से better रहेगा selfie दोस्तों 16 megapixel से में तो वहाँ पर को मेरे क्याल से दोस्तों यह smartphone one of the best flagship smartphone जो आपको around 55 और 60,000 में मिलता है तो मैं आपको यह personally recommend करता हो कि अगर आपकी budget 55 यह 60,000 कि यह इसके सिवाना दूसरी जगा मत देखना पाप लगेगा इतना है दोस्तों इस वीडियो में वीडियो पसना है कि like करना give up में जाके participate करना मिलत आप से गलब दो में आपके साथ तेलने वे ग्रेट देखने और अल्वेस कीप स्वालिग